नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे channel target for IAS and mppsc with kk। आज के इस करंट अफेयर में काफ़ी अधिक इंपॉर्टेंट करंट अफेयर हम लोग डिस्कस करने वाले हैं, जिसके अंतर्गत हम देखेंगे कि मध्य प्रदेश का एक शहर है जहां पर स्टोन आर्ट फेस्टिवल का आयोजन किया जा रहा है और ऐसा आयोजन मध्य प्रदेश में प्रथम बार किया जा रहा है। So this is very very important. तो हम लोग इसको डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए दिखाते हैं किस तरीके का यह आर्ट फेस्टिवल होने वाला है। आप इस पिक्चर में देख सकते हैं किस तरीके से जो वाइट मार्बल होगा उस पर यह पूरे का पूरी कारीगरी की जाएगी। तो this is very very important, जो कि मध्य प्रदेश में प्रथम बार इस तरीके का जो, जो स्टोन आर्ट फेस्टिवल है उसका आयोजन किया जा रहा है। तो जो लोग पहली बार इस चैनल को विजिट कर रहे हैं मैं उनको बताना चाहूँगा, हम लोग डेली बेसिस पर मध्य प्रदेश का करंट अफेयर लेकर आते हैं और यह हमारी स्पेशल सीरीज है जिसमें मैं कुछ स्पेशल करंट अफेयर को डिस्कस करता हूँ। और जो लोग डेली बेसिस पर हमारी वीडियो देखते हैं उनको मालूम होगा कि संडे को हमारी वीडियो आती नहीं है, परंतु यह एक स्पेशल करंट अफेयर वीडियो है और उसी स्पेशल करंट अफेयर वीडियो के अंतर्गत हम लोग यहाँ पर आज डिस्कस करने वाले हैं स्टोन आर्ट फेस्टिवल। आप देख सकते हैं इस वीडियो के अंदर किस तरीके से जो स्टोन आर्ट होती है उसके माध्यम से जो विभिन्न कलाकृतियाँ हैं उसके अंदर उकेरी जाएंगी। तो यह मध्य प्रदेश का प्रथम स्टोन आर्ट फेस्टिवल है। So this is very very important. तो इसको हम काफ़ी डीपली तरीके से डिस्कस करने वाले हैं क्योंकि यह पहला स्टोन आर्ट फेस्टिवल है। तो चलिए फटाफट हम लोग डिस्कस करते हैं क्या कुछ इस फेस्टिवल में होने वाला है। तो सबसे पहले आपका क्वेश्चन है इससे संबंधित कि मध्य प्रदेश का पहला स्टोन आर्ट फेस्टिवल का आयोजन किस शहर में किया जाएगा। और I hope दोस्तों इस वीडियो के अंत तक आपको पता चल जाएगा कि इसका आयोजन मध्य प्रदेश के किस शहर में किया जाएगा। तो आपका ऑप्शन नंबर एक है उज्जैन में, टीकमगढ़ में, छतरपुर में या फिर कटनी में। तो इसका आंसर तो आप लोग स्वयं ही देंगे कमेंट सेक्शन में। जो जो लोगों को वीडियो अच्छी लगेगी प्लीज़ हम्बल रिक्वेस्ट है इसका आंसर जरूर दीजिए, इसका आयोजन कहाँ पर किया जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। मध्य प्रदेश का पहला स्टोन आर्ट फेस्टिवल कटनी के, कटनी में सैंड स्टोन को बढ़ावा देने के लिए जिला पुरातत्व पर्यटन एवं संस्कृति परिषद कटनी द्वारा 9 से 28 नवंबर तक स्टोन आर्ट फेस्टिवल की दोस्तों कार्यक्रम किया जाएगा। आधारशिला का आयोजन किया जा रहा है। इस फेस्टिवल में क्या होगा दोस्तों, देश भर के शिल्पकार कटनी के सेंट स्टोन और मार्बल पर अपने हुनर का जादू दिखाएंगे। दोस्तों वैसे ही कटनी का नाम क्या है दोस्तों, चूना नगरी के नाम से जाना जाता है। जो विंध्यन रेंज गुजरती है दोस्तों उससे सर्वाधिक मात्रा में यहाँ पर चूना का जो प्राप्त होता है और उसी के अंतर्गत आप देखेंगे मार्बल का भी काफ़ी बहुतायत यहाँ पर जो प्राप्त होता है। और इसी तरीके से आप देखेंगे कटनी में जो सेंट स्टोन है उस पर मार्बल पर हुनर दिखाए जाएंगे। तो इसलिए this is the first stone art festival in Madhya Pradesh. तो यह काफ़ी अधिक इंपॉर्टेंट हो जाता है। और इसका आयोजन कहाँ पर किया जा रहा है दोस्तों, कटनी में इसका आयोजन किया जा रहा है। देखते हैं क्या कुछ न्यूज़ है। इस तरीके से आप देखते हैं, देख सकते हैं यह लोगो है इस कार्यक्रम का मध्य प्रदेश गवर्नमेंट द्वारा जिसे जारी किया गया है।
कटनी में होगा प्रदेश का पहला स्टोन आर्ट फेस्टिवल। प्राचीन काल से ही शिल्पकारी के लिए मशहूर कटनी जिले के सैंड स्टोन, दोस्तों याद रखना है ये सैंड स्टोन कहाँ की खासियत है, कटनी की खासियत है, को बढ़ावा देने के लिए जिला पुरातत्व पर्यटन और संस्कृति परिषद कटनी द्वारा 9 से 28 नवंबर तक स्टोन आर्ट फेस्टिवल की आधारशिला का आयोजन किया जा रहा है। जागृति पार्क माधव नगर में होने वाले इस फेस्टिवल में देश भर के दोस्तों शिल्पकार कटनी के सैंड स्टोन और मालवर पर अपने हुनर का जादू दिखाएंगे। दोस्तों यह जो सैंड स्टोन है यह एक अपने आप में काफ़ी अधिक इंपॉर्टेंट स्टोन है। इसकी कुछ खासियत आपको बताना चाहूँगा दोस्तों। यह स्टोन कारीगरी के लिहाज से काफ़ी अधिक इंपॉर्टेंट स्टोन होता है दोस्तों, क्योंकि यह इसको एक तरीके से आप बोल सकते हैं इसे नर्म पत्थर भी कहा जाता है, कारीगरी का पत्थर भी कहा जाता है। इस पत्थर में क्या होता है दोस्तों, जो कलाकार आकृतियां हैं वह काफ़ी अच्छे तरीके से उभर कर आती हैं। जब भी किसी भी पत्थर पर कलाकारी उकेरी जाती है और उसमें जब हथौड़े से वार किया जाता है तो काफ़ी सारे पत्थर ऐसे होते हैं वह पूरे के पूरे टूटने का डर होता है, परंतु इस पत्थर का इस तरीके से नहीं होता है। इसमें विभिन्न कलाकृतियाँ आसानी से उकेरी जा सकती हैं, इसलिए इसका नाम क्या है, सैंड स्टोन। याद रखिए इसको काफ़ी अच्छी तरीके से, स्पेशली यह मध्य प्रदेश के कटनी में पाया जाता है। दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए अगर पहली बार इसको विजिट कर रहे हैं। और इस लेक्चर की जो पीडीएफ है वह फ्री ऑफ कॉस्ट आपको मेरे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी, लिंक डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं। और जो हमारी डेली बेसिस पर करंट अफेयर वीडियो भी आती है दोस्तों, तो कल इस चैनल पर काफ़ी अधिक करंट अफेयर की वीडियो आने वाली है मंडे को, तो जरूर से जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, बिल्कुल भी मिस मत करिए, क्योंकि काफ़ी अधिक इंपॉर्टेंट करंट अफेयर हम लोग डेली बेसिस पर डिस्कस करते हैं, specially Madhya Pradesh current affair in this video. Thank you so much watching this video.